Hello everyone, in this video tutorial we'll be talking about kinetoplast DNA और k DNA. जो kinetoplast DNA है ये एक cellorganelles के अंदर अनयूजुअल स्ट्रक्चर ऑफ DNA होता है। अब हमें पता है दो ही ऐसे cellorganelles हैं, एक mitochondria और एक क्लोरोप्लास्ट, जिनके पास खुद का जेनेटिक मटेरियल होता है, यानी कि जिनका खुद का DNA प्रेजेंट होता है, है ना। तो जो ये k DNA है या kinetoplast DNA है, ये it is unusual structure of mitochondrial DNA. Mitochondria के जो DNA में जो ऐसे ही अनयूजुअल कुछ काम का नहीं है बट है, ऐसा स्ट्रक्चर है k DNA यानी कि kinetoplast DNA, ठीक है। तो अब ये किसमें प्रेजेंट होता है? It is found in unicellular flagellates of the order Kinetoplastida. जो ऑर्डर है काइनेटोप्लास्टिडा उसके कुछ मेंबर्स हैं, उनमें ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो कौन कौन से हैं वो? फर्स्ट है ट्रिपेनोसोमा क्रूजी जो चगास डिजीज कॉज करता है, ठीक है। सेकेंड एग्जांपल है ट्रिपेनोसोमा ब्रूसी जो स्लीपिंग सिकनेस डिजीज कॉज करता है। सीसी फ्लाई जब काटती है ना तो उससे जो डिजीज होती है कौन सी? स्लीपिंग सिकनेस। उसमें कौन सा आ, किसकी वजह से होता है वो? ट्रिपेनोसोमा ब्रूसी की वजह से, ठीक है। और थर्ड एग्जाम्पल है इसका लेस्मानिया डोनोवानी। ये क्या काम करता है? ये काला काला आजार डिजीज कॉज करता है। अब जो ये kinetoplast DNA है ये क्या होता है, ठीक है। It is network of thousands of catenated circular DNAs. ये नेटवर्क होता है एक कैटेनेटेड सर्कुलर डीएनएस का जो बहुत सारी कॉपीज में प्रेजेंट होगा। अब जो ये कॉपीज होंगी ना k DNA की जो कॉपीज होंगी वो कैसे होंगी? टू टाइप्स की कॉपीज होंगी, मैक्सी सर्कल्स और मिनी सर्कल्स। मैक्सी यानी कि बहुत ज़्यादा, यानी कि लार्ज, है ना, और मिनी यानी कि स्मॉल। तो मैक्सी सर्कल्स जब लार्ज लार्ज साइज के होंगे तो अमाउंट कैसी होगी? कम होगी। Present in few copies, few copies इनकी प्रेजेंट होगी। और जो मिनी सर्कल्स होंगे इनकी थाउजेंड्स ऑफ कॉपीज प्रेजेंट होगी, क्योंकि मिनी है, छोटे छोटे छोटे। जब हम किसी भी चीज़ को कहीं के कहीं पे अरेंज करते हैं तो छोटी चीज़ों के लिए एक ही बॉक्स में अगर हमें बहुत सारी चीज़ें रखनी है, है ना, तो वो अगर बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, बड़ी साइज की चीज़ें हैं तो वो कम आती हैं। सेम वैसे ही इसमें भी जो मैक्सी सर्कल्स हैं, ये सर्कल कॉपीज़ हैं जो DNA की, वो कम होंगी बट साइज में बड़ी है इसलिए कम आएंगी, ठीक है। तो जो मैक्सी सर्कल्स हैं इनके जो साइज है twenty to forty kilo base pair और फ्यू कॉपीज में ये प्रेजेंट होंगे। और जो मिनी सर्कल्स हैं ये थाउजेंड्स ऑफ कॉपीज होंगी इनकी, ठीक है, और साइज होगा इनका one to ten kilo base pair. कहाँ twenty to twenty to forty kilo base pair था और कहाँ one to ten kilo base pair, इसलिए ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। और जो मैक्सी सर्कल्स होंगे इनका जो, इनकी जो कॉपीज होंगी ये आइडेंटिकल होंगी, और जो ये मिनी सर्कल्स होंगे ये हेटेरोजीनस नेचर के होंगे। Thank you, please follow, please do like, share and subscribe my YouTube channel.